हेलो, कैसे हो आप सब? तो आज मैं आप सबके साथ एक makeupvideo शेयर करने वाली हूँ, जिसमें बिगनर्स के लिए step by step makeup कैसे करें और अगर आपके घर में शादी फ़ंक्शन है तो इसमें मैं सारी चीज़ें बताऊँगी। जैसे आप सबके सवाल आते हैं कि पहले कंसीलर लगाए, पहले फाउंडेशन लगाए या पहले क्या चीज़ लगाए तो वीडियो को हाथ जोड़ के निवेदन है कि पूरा देखिएगा। अभी मैं एक वीडियो शूट के लिए जा रही हूँ, जो एक लहंगे के लिए ग्रे कलर का मैं फुल लुक आपको लगा दूँगी। तो मैं इसके लिए मेकअप कर रही थी तो मैंने सोचा चलो आप सबके साथ शेयर करती हूँ। बहुत सारा प्यार दीजिएगा, ऐसा मैं उम्मीद करती हूँ। तो सबसे पहले स्किन केयर कर लीजिए। स्किन केयर के ऊपर मेरी वीडियो आ गई है तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं और उसके बाद हम अपना मेकअप स्टार्ट करते हैं। तो जो फील करेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पे ये लक्मे की ब्रो पेंसिल ली है और यहाँ पे देखिए जैसे मेरी आईब्रो है उसको अपने आईलिड को जो है वो अच्छे से कंसील कर लेंगे कंसीलर की हेल्प से। और यहाँ पे आप आई कर यहाँ पे आप आई कंसीलर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं अभी यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ ऑल टाइम फेवरेट ये मेरे शुगर की कंसीलर स्टिक, जिसकी हेल्प से ये देखिए मैंने अप्लाई कर लिया है। क्योंकि आ, अभी हम आई मेकअप कर रहे हैं तो एक अच्छे से अपने आंखों को से सेट कर लेंगे कंसीलर की हेल्प से। ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हैं और आप ब्रश का यूज़ करिए, बहुत अच्छा मेकअप होता है। ब्रश बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बट अभी मैं इसको अपने फिंगर की हेल्प मैं आज काजल ट्राई करने वाली हूँ। मैं सोच रही हूँ कि मैं काजल नहीं लगाती हूँ और
तो हमेशा आउटर कॉर्नर से शुरू करिए लाइनर लगाना। कभी भी इनर कॉर्नर से शुरू करेंगे तो वो चीज़ फैलने का डर ज़्यादा रहता है और एक ही बार में पूरा मोटा करने की लाइनर को कोशिश ना करें और इस तरीके से आप विंग लाइनर बना सकते हैं। वैसे मैं जल्दी ही वीडियो लेके आने वाली हूँ कि सात आठ तरीके बताऊँगी मैं आपको लाइनर अप्लाई करने के। और मेरे को आदत हो चुकी है इसलिए मैं बहुत ही अच्छे से लाइनर जो है वो अप्लाई कर लेती हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे ये कलर बार का प्राइमर अप्लाई कर करूँगी मेकअप करने से सबसे पहला प्राइमर लगाना ज़रूरी होता है।
अच्छा सा एकदम सॉफ्ट सा बेस तैयार हो जाता है, जिससे हमारा मेकअप एकदम परफेक्ट होता है। तो यहाँ पे इसको रगड़ रगड़ के नहीं लगाना है, बस फिंगर की हेल्प से। मेरा एक हाथ में ऐसे मिरर होता है, मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बट मैं कोशिश करती हूँ कि मैं बेहतर कर पाऊँ।
इसके बाद मैं यहाँ पे ये आ, मिलानी का मिलानी का टू इन वन ये मैं फाउंडेशन लूँगी। ये मेरी स्किन ड्राई है और मेरे स्किन के साथ ये बहुत अच्छा जाता है। मेरे स्किन टोन के हिसाब से ये बहुत अच्छा जाता है। तो आप अपने स्किन के हिसाब से, अभी सर्दियाँ हैं तो उसके हिसाब से फाउंडेशन यूज़ करें और उसी हिसाब से आप कंसीलर यूज़ करें, उसी हिसाब से आप प्राइमर यूज़ करें। तो मुझे ये कलर बार का जो प्राइमर है वो बहुत अच्छा है मेरे लिए और ये मिलानी का ऑल टाइम मेरा फेवरेट फाउंडेशन। तो ऐसे फिंगर की हेल्प से इसको आप डैप डैप करके कर सकते हैं या फिर इस तरीके से आप ब्रश की हेल्प से भी फाउंडेशन को हम यहाँ पे देखिए हमारा अच्छे तरीके से फाउंडेशन जो है वो आ, सेट हो गया है। आपको डार्क सर्कल ज़्यादा है या फिर आपके आ, स्किन पे दाग धब्बे हैं तो आप कंसीलर ज़रूर यूज़ करें। अभी मुझे थोड़े से डार्क सर्कल हो रहे हैं तो मैं यहाँ पे इस तरीके से और यहाँ पे यहाँ पे फाउंडेशन के बाद आप कंसीलर इसी में इस तरीके से ब्रश है इसकी हेल्प से मैं पाउडर की हेल्प से हम इसको सेट करेंगे। और इसके बाद आप चाहे तो चाहें क्या मतलब आपको कॉन्टोरिंग करना चाहिए, बट अभी मैं थोड़ी सी जल्दी में हूँ इसलिए इस वीडियो में कॉन्टोरिंग नहीं करने वाली हूँ। तो मैं जब भी कॉन्टोरिंग करूँगी तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप सबके साथ। उसके बाद इस स्विस ब्यूटी के पैलेट से मैं लूँगी, ये देखिए पिंक कलर, और मैं देखिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर लिया, यहाँ पे थोड़ा सा कम है। ये मेरे पास मेबलिन का हाइलाइटर है और हाइलाइटर ब्रश की हेल्प से मैं हाईलाइट कर लूँगी अपने चिक बोन को, अपने अपर लिप्स पे। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये है मेबलिन की लिपस्टिक, मैट लिपस्टिक।
ये मेरा पूरा फाइनल मेकअप और ये देखिए मैंने ये वाला चोकर सेट डाली है, ये लहंगा मैंने पहना है और ये मैं एक चीज़ अभी भूल रही हूँ, ये फाइनल मेकअप नहीं है, ये मानटीका का पूरा सेट बहुत प्यारा सा लग रहा है। मैंने अभी आ, सब करा है बट मस्करा नहीं लगाया, जिसकी वजह से थोड़ा सा ये पाउडर पाउडर जैसा आ, है। तो बाकी सब ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा सा हुआ है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिलहाल मैं अपने वीडियो शूट के लिए जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे रोटियाँ बनानी है। मेरा makeupvideo एक ब्लॉग टाइप का ही होता है, मैं कोशिश करती हूँ आप सबसे बहुत सारी बातें भी करूँ। तो हम मिलेंगे आप सबसे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद ख्याल रखें।